हेलो नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार Cop-Pravesh में। आज के वीडियो में हम एक नई भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं, संपूर्ण जानकारी वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। तो चलिए देखते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन Ssc के अंतर्गत जो है SSC constable GD, BSF, CISF, ITBP, CRPF, NCB, SSF और असम राइफल, इसके अंतर्गत जो है 2024 की vacancy जो निकली हुई है इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देखने वाले हैं, बने रहिएगा अंत तक। सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो फॉर्म जो है इसके 5/9/2024 से भरना चालू हो गए हैं। लास्ट डेट जो रहने वाली है वो रहने वाली है 14/10/2024 तक। ठीक है, चलिए और देखते हैं। एग्जाम फीस जो है वो आप 15/10/2024 तक जमा कर सकते हैं। वहीं करेक्शन डेट जो रहने वाली है वो 5 से 7 नवंबर तक रहने वाली है। ठीक है, सीबीटी एग्जाम फर्स्ट जो है वो जनवरी, जनवरी और फरवरी 2025 में हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर ये इन्होंने जनवरी और फरवरी दोनों का दिया है। तो दोस्तों अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो कृपया अगर समय से पहले फॉर्म को भर दें, जिससे कि बाद में आपको किसी भी प्रकार की समस्याओं का सामना ना करना पड़े। साथ ही फॉर्म को सबमिट करने से पहले एक बार संपूर्ण जानकारी चेक कर लें, उसके बाद ही फॉर्म को सबमिट करें, जिससे कि ये करेक्शन और जो करवाना पड़ेगा आपको इसमें अलग से चार्ज देना पड़ेगा, तो ये वाली समस्याएं आपके सामने ना आए। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी कितने लगने वाली है। तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है 100 रुपये इस फॉर्म को भरने के लिए चार्ज लगने वाला है। वहीं एससी और एसटी इनके लिए जो है किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लगेगा। और वहीं ऑल कैटेगरी फीमेल इनके लिए भी किसी भी तरह की कोई फीस जो है इस फॉर्म को भरने के लिए नहीं लगने वाली। चलिए आगे देखते हैं। अब age limit के बारे में बात कर लेते हैं। तो 1/1/2025 तक जो है वो आयु सीमा काउंट की जाएगी। मिनिमम एज जो है वो आपकी 18 वर्ष होना चाहिए, वहीं अधिकतम आयु जो है वो 23 वर्ष होना चाहिए, तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं कि आयु सीमा में जो है छूट किन किन को मिलने वाली है। तो एससी और एसटी कैटेगरी से है तो आपको 5 वर्ष की छूट मिलने वाली है, ओबीसी से है तो आपको 3 वर्ष की मिलने वाली है, वहीं एक्स सर्विसमैन है तो इनको 3 ईयर का जो है वो छूट मिलने वाला है। वहीं जो है यहाँ पर ईडब्ल्यूएस और अनरिजर्व और साथ ही जो है चिल्ड्रन एंड डिपेंडेंट्स और विक्टिम किल्ड, इस प्रकार के लोगों के लिए जो है वो 5 साल की आयु सीमा में छूट मिलने वाली है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि टोटल नंबर ऑफ vacancy कितनी है। तो टोटल नंबर ऑफ vacancy जो है 39,481 पोस्टों के लिए भर्ती निकाली गई है। इसमें बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ इसकी जो है 15,645 है। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स इसकी जो है 7,145 है।
सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स इसके लिए जो है ग्यारह हज़ार पाँच सौ इकतालीस पोस्ट है। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी इसके लिए आठ सौ उन्नीस पोस्ट है। इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस इसके लिए जो है तीन हज़ार सत्रह पोस्ट है। वहीं असम राइफल के लिए बारह सौ अड़तालीस पोस्ट है और सेक्रेटरियन सिक्योरिटी फोर्स एसएसएफ इसके लिए जो है पैंतीस पोस्ट है। वहीं नारकोटिक कंट्रोल कंट्रोल ब्यूरो इसके लिए जो है बाईस पोस्ट है, ठीक है। यहाँ पर जो है हर एक विभाग में जैसे B S B S F C I S F C R P F उसकी अलग अलग वैकेंसी हमने यहाँ पर देख ली है। क्या एलिजिबिलिटी इसके लिए मांगी गई है वो देखते हैं। तो यहाँ पर जो है टेंथ पास, आपको जो है दसवीं पास होना जरूरी है, तब आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं, अब जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल के बारे में हम संपूर्ण जानकारी देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है सारे जितने भी ट्रेड हैं उन सबसे यहाँ पे दिया है B S F, C I S F, C R P F, ये सारे दिए हैं। साथ ही यहाँ पर ये कोड दिए गए हैं, बीएसएफ का ए है, सीआईएसएफ का बी है, सीआरपीएफ का सी है, एसएसबी का डी है, आईटीबीपी का ई है, इस प्रकार से ये कोड दिए गए, ठीक है। अब कोड के बारे में भी बात करेंगे हम, उसके सबसे पहले देख लेते हैं वैकेंसी के बारे में। जैसे बीएसएफ है, बीएसएफ में जो है जनरल कैटेगरी के लिए पाँच हज़ार पाँच सौ तिरसठ है, ईडब्ल्यूएस के लिए तेरह सौ तीस है, ओबीसी के लिए दो हज़ार नौ सौ छः है, एससी के लिए दो हज़ार अठारह है, वहीं एसटी के लिए चौदह सौ नवासी, ठीक है। तो इस प्रकार कुल मिलाकर तेरह हज़ार तीन सौ छः टोटल पोस्टें हो जाती है। इसी प्रकार से सीआईएसएफ के लिए यहाँ पर दिया गया डाटा, सीआरपीएफ के लिए, एसएसबी के लिए, आईटीबीपी के लिए, असम राइफल के लिए, एसएसएफ के लिए। इसी तरीके से यहाँ पे जो है फीमेल के लिए दिया गया है अनरिजर्व, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और एसटी। तो ये आप जो है इसका स्क्रीनशॉट लेकर या फिर ऐसे ही जो है आप देख सकते हैं सपोर्ट डाटा। अब बात करते हैं कोडिंग के बारे में। तो कोड किस लिए दिए गए हैं? कोड दोस्तों, जैसे किसी का सपना होता है कि मुझे तो सीआईएसएफ में ही नौकरी करना है, कोई चाहता है कि मुझे एसएसबी में ही नौकरी करना है, कोई चाहता है मुझे एसएसएफ में करना है। तो आप जिस भी पोस्ट को प्रेफरेंस करेंगे, जैसे कि अगर किसी को सीआईएसएफ में ही नौकरी चाहिए तो वो सबसे पहले बी ग्रेड को सिलेक्ट करे, बी ग्रेड को सिलेक्ट करेगा। उसके बाद में वह चाहता है कि अगर सीआईएसएफ में नहीं मिलता है सिलेक्शन या इस वाले पोस्ट के लायक अगर नंबर नहीं आते तो दूसरे नंबर पे कौन सी पोस्ट रखना है। तो जैसे उसने सोचा कि दूसरे नंबर पे एसएसबी रख लेता हूँ, तो फिर जो है आपको कोड करना पड़ेगा बी के बाद में डी, ठीक। अब चाहता है कि एसएसएफ मिले तो उसके बाद में एच। इस प्रकार से आपको कोडिंग करनी पड़ेगी। जो आपकी फर्स्ट चॉइस है उसका कोड सामने लिखा हुआ है, जैसे सीआरपीएफ आपकी चॉइस है तो उसका कोड सामने लिखा है यानी सी, तो सबसे पहले आप उसमें फॉर्म भरते समय सी लिखेंगे। उसके बाद में बीएसएफ चॉइस है तो उसके बाद में ए लिखेंगे, और इसी प्रकार से सारे नंबर जो आपकी चॉइस है उसके अनुसार जो है यहाँ पर आपको एग्जाम यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय भरना पड़ेंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो है क्या क्या क्राइटेरिया मांगा गया है उसके बारे में देखते हैं। जैसे हाइट जो है मैन मेल जो है जनरल ओबीसी और एससी कैंडिडेट के लिए जो है 170 सेंटीमीटर है, ठीक है। वहीं चेस्ट जो है वो 80 से पचासी यानी कि 80 नॉर्मल होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर फलाप के साथ में आपका पिचासी चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर रनिंग दिया गया है तो रनिंग जो है 5 किलोमीटर की रनिंग होगी, आपको 24 मिनट का समय मिलने वाला है। वही बात करते हैं मेल एसटी के लिए, तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट चाहिए रहेगी। चेस्ट जो है वो छिहत्तर से 80 यानी यहाँ पर 4 सेंटीमीटर इनको फुलाव करना होगा। वहीं 5 किलोमीटर की रनिंग होगी, यहाँ पर जो है किसी भी प्रकार की छूट नहीं दी गई, 24 मिनट का ही समय रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर फीमेल जो है जनरल ओबीसी और एससी इनके लिए जो है हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मांगी गई है। रनिंग जो है 1.6 किलोमीटर यानी 1600 मीटर की रनिंग होगी, साढ़े आठ मिनट का आपको जो है eight point five zero minute का आपको समय यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। वहीं फीमेल एसटी इनके लिए जो है 150 सेंटीमीटर हाइट मांगी है, 1.6 किलोमीटर जो है 8.50 मिनट में आपको पूरी रनिंग करनी होगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं कि कुछ रिलैक्सेशन किन किन लोगों को मिला है। तो यहाँ लिखा है all candidate belong to schedule tribe, इनके लिए जो है मेल के लिए हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर है, फीमेल के लिए है 150 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पर all schedule tribe candidate of north eastern state यानी नॉर्थ ईस्ट से है तो उनके लिए हाइट जो है यहाँ पर एक सौ सत्तावन और ये महिलाओं के लिए जो है एक सौ सैंतालीस पॉइंट फाइव है, ठीक है। All schedule tribe candidate of left wing extremes affected districts, ठीक है, तो इनके लिए यहाँ पर हाइट जो है 160 सेंटीमीटर है, फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। इसी प्रकार से ये मराठा कैंडिडेट बिलोंगिंग और स्टेट जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, यहाँ के जो रहने वाले लोग हैं इस स्टेट के, उनके लिए हाइट जो है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर। इसी प्रकार से नॉर्थ, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो है अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, इनके जो भी कैंडिडेट होंगे मेल, उनके लिए हाइट जो है वो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, वहीं फीमेल के लिए जो है एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये देख लिया, चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं कंप्यूटर बेस्ड, बेस्ड एग्जामिनेशन के बारे में। तो पेपर जो है आपका किस लेवल का होने वाला है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है टोटल आपके 80 प्रश्न होंगे इस एग्जाम में, 80 प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न जो है वो 2 नंबर का होने वाला है। क्या क्या सब्जेक्ट रहने वाले हैं, पार्ट ए में जो है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो कि 20 क्वेश्चन होंगे, आपको 40 नंबर मिलने वाले हैं इसके लिए, ठीक है। वहीं पार्ट बी में जो है general knowledge and general awareness, इसके भी 20 क्वेश्चन होंगे, यहाँ पर 40 नंबर आपको मिलने वाले हैं।
एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, यहाँ पर जो है इसके भी 20 क्वेश्चन होंगे और 40 नंबर इसके मिलने वाले हैं। पार्ट डी में हिंदी या इंग्लिश, तो या तो आप इंग्लिश चूज कर सकते हैं या फिर हिंदी, दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट ले सकते हैं। आपको उसी सब्जेक्ट के जो है क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे कोई हिंदी जानता है तो वह हिंदी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेगा तो हिंदी के 20 क्वेश्चन उसको मिलने वाले हैं। इंग्लिश, जो इंग्लिश में पेपर देना चाहता है यानी इंग्लिश के क्वेश्चन उसके पेपर में आए तो वह इंग्लिश सेलेक्ट करेगा और उसको इंग्लिश के प्रश्न यहाँ पर एग्जाम में मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर 40 नंबर ये हो जाएंगे। कुल मिलाकर यहाँ पर 160 नंबर हमारे हो जाएंगे। ठीक है, आपको जो है टोटल इस एग्जाम को या इस पेपर को सॉल्व करने के लिए समय मिलेगा कितना, 60 मिनट का समय मिलने वाला है। ठीक है, साथ ही दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको पेपर दिखने वाला है और साथ ही 0.50% जो है ये आपकी माइनस मार्किंग होने वाली है, यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो सही वाले का 0.50 जो है आपका माइनस कर लिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमने संपूर्ण जानकारी इस वैकेंसी के बारे में देखी है। और आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही दोस्तों ऑफिशियल लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, यहाँ से आप और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।